नमस्कार देशवासियों, आप जानते हैं कि दुनिया में जब कभी भी तानाशाह पैदा हुआ तो वो हारा है। तानाशाह हमेशा तानाशाही नहीं चलती, एक दिन उसका अंत होता है। भारत में भी इस देश के लोगों ने, नौजवानों ने, क्रांतिकारियों ने, हमारे रणबांकुरों ने, हमारे शहीदों ने इस देश की आज़ादी मुफ्त में नहीं पाई है, दान में नहीं पाई है, लड़के पाया है। शहीद कितने लोग शहीद हुए हैं, कितनों की जान गई है, तब इस देश को आज़ादी मिली है। <coughs> इसलिए ये आज़ादी से लिया गया, ये आज़ादी जो ली गई है, अंग्रेज़ों से जो छीन करके लिया गया है, वह आज़ादी हमारा निष्फल न हो, यह अक्षुण्ण रहे, बरकरार रहे, भारत का लोकतंत्र जिंदा रहे, दुनिया में अपना परचम लहराता रहे। इसलिए आवश्यकता है आज इस देश के नौनिहालों को जागने का, जो लोग भी इस देश में सो रहे हैं उनको जागने का। कम से कम 10 साल का जो शासन रहा है भारत के अंदर, 2014 से लेकर के 2024 तक, इस शासन को आपने देखा, महंगाई बेरोजगारी पर बात नहीं हुई, शिक्षा पर बात नहीं हुई, इस देश के अंदर स्वास्थ्य के ऊपर नहीं बात हुई, आस्था धर्म की चर्चाएं की गई, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का चर्चा हुआ, अयोध्या मंदिर बना करके पूरे देश के अंदर प्रसाद बांटा गया, खूब डंका पीटा गया। लेकिन भाइयों, भारतीय संविधान यह कहता है, यह संविधान धर्मनिरपेक्ष है, आपकी आस्था जिस भी धर्म में है आप उसको मानिए, आप उसको चलाइए, लेकिन आस्था को राजनीति में मत कन्वर्ट करिए। लेकिन यह खूब इसका नंगा खेल हुआ, भाईचारा बिगाड़ा गया, नफरत का माहौल फैलाया गया। आप जानते हैं कि इस देश के अंदर आज़ादी के जंग में सबसे ज़्यादा जो लोग कुर्बानियाँ दिए, आज उनका परिवार 2014 से लेकर के 2024 तक तड़प रहा है। धन दिया, दौलत दिया आज़ादी के लिए, आज़ादी में लड़े, मरे, खपे, इस, इसी ज़मीन में दफन हुए। और नफरत का ऐसा बाजार बनाया गया कि भाईचारा ही इस देश से ख़त्म हो गया, मोहब्बत ही ख़त्म हो गया। बोलो तो जेल, लिखो तो जेल, और सारे मीडिया को कंट्रोल कर लिया गया। बाहर मीडिया, इन लोगों ने इस देश की रचना को भी नहीं समझा। जो जनता के लिए सवाल सत्ता से करना था, इस गोदी मीडिया ने सत्ता के पक्ष में सवाल खड़ा किया और जनता से ही सवाल करने लग गई। अरे इस देश के कुछ पत्रकारों ने इस देश को बचा लिया। वो कैसे कैसे यातनाएं झेल करके इस देश के अंदर रोशनी पैदा करते रहे। लेकिन फिर भी कहता हूं कि तानाशाह हमेशा हारा है और दुनिया में जहां कहीं भी तानाशाह पैदा होगा वो हारेगा, मरेगा। मृत्यु सत्य है। ये तथागत बुद्ध ने यही कहा है कि जन्म सत्य है और मृत्यु सत्य है, लेकिन इसके बीच, इसके बीच में जब कंधे पर लोग लेकर से चलते हैं तो जो बात बोलते हैं वो गलत बोलते हैं। जन्म सत्य है और मृत्यु सत्य है, बाकी सब असत्य है। लेकिन इस देश में असत्य को सत्य बना करके खूब टहलाया गया। भाइयों, ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलता। और हमारे देश के कुर्बानी दिए गए, दिए जो नौजवान थे, जो शहीद थे, जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए जंग लड़ा और अंग्रेज़ों से छीना, उन्होंने वो कह, वो कह करके गए। और हम लोग हर आज़ादी के जश्न में ये गीत गाते हैं, अपने उन पूर्वजों के बात को दोहराते हैं जो वो पूर्वज हमसे कह के गए हैं। क्या कह के गए हैं? हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, ऐ देश के लोगों इसे रखना संभाल के। इसलिए जिम्मेदारी वो किस पर सौंप कर गए हैं? इस देश के शहीद किसके ऊपर सौंप करके गए हैं जो छीन करके आज़ादी लाए हैं अंग्रेजों से? अब आने वाली जो जनरेशन है, आज आने वाले जो नौनिहाल हैं, उनको इस बात को याद रखना है परीक्षा देने जाते हैं, पेपर आउट हो जाता है। 2014 से 2024 तक में अब उन बच्चों की आयु जो है 10 साल और बढ़ गई। कौन ला करके इसको वापस करेगा? जो पेपर लीक होने से इन नौजवानों का भविष्य खराब हुआ और एज में जो बढ़ोतरी हुई कि कल को अब किसी नौकरी या किसी परीक्षा में बैठ नहीं सकती, ये नुकसान की भरपाई कौन करेगा? झूठ कितने दिनों तक चलेगा? काशी कॉरिडोर बन गया, अयोध्या का राम मंदिर बन गया, क्या मंदिर हमारे बच्चे को डॉक्टर बनाएगा, इंजीनियर बनाएगा, साइंटिस्ट बनाएगा, वकील बनाएगा, क्या बनाएगा? या हमारे बीमार आदमी को ठीक कर देगा? बताइए। आस्था है, आस्था है जिसकी, जिस भी भारत के अंदर, जिस व्यक्ति की जिस भी धर्म के अंदर आस्था है वो माने, चलाए, लेकिन इसकी, इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। लेकिन धर्म को राजनीति से जोड़ करके, नफरत का माहौल पैदा करके 10 साल को शासन किया गया और आपने देखा भूख से लोग तड़पते रहे। इस देश के प्रधानमंत्री कहते रहे कि हम 80 लाख 80 करोड़ करोड़ लोगों को हम 5 किलो राशन पर जिंदा रखे हैं। इसके पीछे क्या तर्क आप देना चाहते हैं? ये किसका अन्न आप दे रहे हैं? किसके कमाई का है? ये किसके धन से ये आप दे रहे हो भाई? ये तो जनता का ही नसब है, किसानों का ही ना परिश्रम है। किसानों का किस तरह से इस देश में इज्जत किया गया, कितने किसान जा कर के दिल्ली में अपनी मांगों के नाम पर मर गए। अब यह कब तक चलता रहेगा? लेकिन तानाशाह जल्दी वो सत्ता छोड़ना नहीं चाहता। वो इतना थेथर होता है कि वो सत्ता छोड़ना नहीं चाहता, सत्ता का मोह नहीं चाह वो जाता। आज भी जो जनादेश आया है 2024 में, वो 2024 का जनादेश ये कह रहा है कि वर्तमान प्रधानमंत्री और वर्तमान गृह मंत्री, चाहे आदरणीय अमित नरेंद्र मोदी जी हों, चाहे अमित शाह हों, ऐसे शासकों को यह देश की जनता नकार दी है। जिस राम मंदिर को का डंका इतना पीटा गया, वहाँ से इनका प्रत्याशी हार जाता है। अरे ये तो जो जनादेश मिला है, इसमें थोड़ी विपक्ष के लोगों की कमी भी रही है। कमी ये रही है कि ये लोग हवा हवाई पर चल करके देश के अंदर चुनाव के माहौल बनाते हैं। लेकिन जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की भी कुछ चीज़ों को आपको ग्रहण करना पड़ेगा विपक्षी लोगों को, भारतीय जनता पार्टी का जिस तरह से बूथ स्तर पर उसका संगठन था, जिस तरह से उसने पन्ना प्रमुख बनाया था, क्या विपक्ष के सारी पार्टियों के पास इस तरह के कारनामे थे? नहीं थे। अगर होते तो ये जीरो पर आउट होते। गांव में बूथ में आपका संगठन नहीं था, वरना जो लहर चली थी राहुल गांधी के पदयात्रा से, जो देश के अंदर एक चेतना बनी थी और बार बार जो चिल्लाया गया संविधान बदल देंगे बदल देंगे, मंत्री भी कह रहा है, लड़ने वाले उनके सांसद कह रहे हैं कि संविधान बदल देंगे, और नए संसद हाल में संगोल ला करके खड़ा कर दिया। राजतंत्र का प्रतीक रखा गया, वह लोकतंत्र का प्रतीक संगोल नहीं है, वह राजतंत्र का प्रतीक है। भारत लोकतांत्रिक देश है, दुनिया में इसका डंका लोकतंत्र के नाम पर बजता है और ज्ञान की ये यह देश रहा है। दुनिया के लोग यहाँ पर आते थे और ज्ञान ग्रहण करते थे। और जब हमारे लोग जाते हैं विदेशों में तो कहते हैं हम बुद्ध के देश से आए हैं। अब भारत में बुद्ध के खिलाफ युद्ध छेड़े हुए हैं, झूठ को माहौल बनाए हुए हैं, झूठ और फरेब पर देश चला रहे हैं। अरे ये कब तक चलेगा? तो इसलिए देश की जनता ने नकार दिया है। जो जनादेश आया है इसमें एक अच्छाई भी है कि जिसे लोग कहते हैं पलटू राम, मैं उनको पलटू राम नहीं कहता। वह एक विद्वान आदमी हैं। नीतीश कुमार IT के इंजीनियर रहे हैं, उन्होंने इंजीनियरिंग किया है, हाईली क्वालिफाइड हैं, बिहार में शासन चलाया और जो जाति जनगणना का इस देश के अंदर उन्होंने अभियान चलाया, वो देश के अंदर ये पहला अभियान है बिहार से, जिसके जनक अगर किसी को कहा जाएगा तो उसके लिए नीतीश कुमार और तेजस्वी का नाम नहीं भुलाना चाहिए। अब ये जाति जनगणना जो बिहार से चला है वो पूरे देश में हो, इसके लिए नीतीश बाबू को निश्चित तौर पर और देश के सत्ता के साथ बैठ करके और नए माहौल में इसको देश स्तर पर लागू करना चाहिए। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी तो यह कह चुकी है कि हम जाति जनगणना नहीं कराएंगे। अरे दुनिया में जितना भारत में जाति है, क्या दुनिया में इतनी जातियां हैं?
यहाँ पर पशु पक्षी की गणना हो सकती है और जिंदा आदमी की गणना क्यों नहीं हो सकती है? और बिना जनगणना कराए मलाई काटते रहो, मुट्ठी भर लोग इस इस लोकतंत्र का आनंद उठाते रहो, ये आखिर ये कब तक चलेगा भाई? इसलिए मैं अपने नीतीश कुमार जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, आप अगर आज एनडीए के साथ नहीं गए होते तो शायद भाजपा का बिहार में बोहनी तक न होता। लेकिन ये बात स्पष्ट हो गया कि आपके कारनामे ने आपको बिहार में बढ़त दिलाई है, बिहार के लोगों ने आपको माना है, आपको छोड़ा नहीं है। बिहार के लोग अब ये चाहते हैं ही नहीं, अब ये देश के लोग चाहते हैं कि आइए दिल्ली में बैठ करके और पूरे देश के अंदर ये जाति जनगणना का माहौल तैयार करिए। हम तेलुगु देशम के नेताओं से भी कहना चाहेंगे, क्या भूल गए आपको कैसे जेल भेजा गया था? जेल जाना भूल गए? और किन सुविधाओं के लिए आप कहाँ लगे हो? आप आओ, नए माहौल में आओ। देश बदलाव चाहता है, देश परिवर्तन चाहता है और अंधेर नगरी चौपट राजा का खेल अब खत्म हो चुका है। देश नहीं चाहता है, लेकिन तानाशाह गद्दी छोड़ना नहीं चाहता है। और गद्दी वो इज्जत के साथ छोड़े तो अच्छी बात है, वरना इस देश की जनता जब अंग्रेजों से सत्ता छीन सकती है तो ऐसे लोगों को ये माफ़ नहीं करेगी। ये होश में रहें। हाँ, कुछ दिन सत्ता ले करके अपने जो जो कर्म हैं, जो पाप हैं, उन फाइलों को आप जला दो, सब सच को मिटाने में भले ही अपना योगदान लगा करके कर लो, लेकिन यह देश नहीं भूलेगा। देश जानता है कि आज़ादी के जंग में भारतीय जनता पार्टी के लोगों का, आरएसएस के लोगों का क्या योगदान रहा है, यह पूरा देश जानता है। अगर नहीं जानता है तो मैं पढ़े लिखे नौजवानों से अपील करूंगा कि मैं तो पका हुआ आम हूं, लेकिन आप नौजवान हो, कल का भारत आपको देखना है, कल का भारत आपको बनाना है और दुनिया में परचम भारत के लोकतंत्र का अगर लहराना है तो निश्चित तौर पर संविधान से इस देश में चले, संविधान का राज होना चाहिए। संविधान को ताक पर रख करके इस देश की सत्ता चलाने वालों को अब आपको बाहर करना पड़ेगा और इसके लिए आपको तैयार होना पड़ेगा। इसलिए मैं अपने देशवासियों से, खास तौर से इस देश के नौजवानों से, पढ़े लिखे लोगों से जिससे कि बाबा साहब दुखी थे। सबसे ज़्यादा दुखी बाबा साहब पढ़े लिखे लोगों से थे। आज पढ़े लिखे लोगों का यह कर्तव्य बनता है कि वो जो लोग नहीं पढ़ सके हैं, जो इस शासन सत्ता के बारे में, जो इस व्यवस्था के बारे में, जो इस कुशासन के बारे में नहीं जानते हैं, इन पढ़े लिखों का दायित्व है कि वो जा कर के गाँव में और चौपालों में बैठ कर के अपने देश की अनपढ़ जनता को समझाएं, बताएं। और विपक्ष से मेरा अनुरोध है, गठबंधन बना रहना चाहिए और व्यापक बनाइए, और भी जो छोटे छोटे ताकतें हैं उन सबको जोड़िए, जोड़ करके नए भारत के अंदर लोकतंत्र का मजबूत नींव खड़ा हो, इसके लिए आप काम करें। और भाजपा से एक चीज़ आपको लेना पड़ेगा, जो पन्ना प्रमुख बनाया है, बूथों पर कमेटी बनाया है, अगर एक कमेटी या पन्ना प्रमुख नहीं होते तो आज जो कुछ भाजपा ने पाया है यह भी उसको नहीं मिलता। क्योंकि इतना, क्योंकि इस बार का चुनाव कोई पार्टी नहीं लड़ी है। इस देश के अंदर, इस देश का चुनाव 2024 के का चुनाव देश की जनता लड़ी है। लेकिन अगर आप संगठन को ठीक तरीके से बनाए होते, अगर गांव में इसको सही तरह से चलाए होते संगठन बना करके, तो यह परिणाम कुछ और देखने को मिलता। तो जो त्रुटियां हुई हैं, जो भूल हुआ है, उसका सुधार होना चाहिए और सुधार हो करके नए भारत के निर्माण के लिए और लोकतंत्र के स्थापना के लिए, संविधान का राज चले, इसके लिए इस देश के हम तमाम दलों को भी हम उनसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं कि भारत का संविधान अक्षुण्ण है, अक्षुण्ण रहेगा और इसके बारे में आप चलाएं। और जो भी इस देश का शिक्षा मंत्री बनता है उसको संविधान को पाठ्यक्रम में ला करके इसको पढ़ाना चाहिए। और जो इस देश के सामाजिक क्रांति के बुजुर्ग थे, चाहे महात्मा फूले, सावित्रीबाई फूले, साहू महाराज, बाबा साहब अंबेडकर, भगत सिंह जैसे लोगों को पाठ्यक्रमों में ला करके पढ़ाना चाहिए, ताकि इस देश से अंधविश्वास का नाश हो सके और कभी इस देश के अंदर झूठ बोल करके इस देश के अंदर शासन करने वाले न पैदा हो सकें। इसके लिए आपको फिर से एक नया अभियान चलाना होगा और अपने भारत को, के लोकतंत्र को, भारत के संविधान को आपको बहुत ताकत प्रदान करना होगा। इन्हीं चंद बातों के साथ अपने वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।